प्यारे बच्चों, इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको एक गुड न्यूज़ देने वाला हूँ। Nmc एक्ट के सेक्शन 10 विद इन ब्रैकेट 1 के सब पैरा 1 में यह प्रावधान है कि इंडिया में जितने भी Private medical College और Deemed university हैं उनकी 50% सीटों की फीस Government तय करेगी, बाकी 50% सीटों की फीस कॉलेज मैनेजमेंट तय करेगा। इसमें mbbs की फीस के साथ साथ पीजी की फीस भी शामिल है। आप और हम सब जानते हैं कि इंडिया में जो Private medical College हैं उनमें इतनी ज़्यादा फीस है कि जो मेरिटोरियस स्टूडेंट हैं वो भी इसमें एडमिशन नहीं ले पाते हैं फीस के कारण। तो ये इसी साल से लागू होना है। ये जो 50% सीटें हैं उन पर Government फीस यानी कि Government बॉडी इस पर तय करेगी फीस। तो जून 2020 में Nmc ने इसके बारे में ड्राफ्ट तैयार किया था। मार्च की मीटिंग में वो फाइनल होना था, मगर तात्कालीन हालतों की वजह से उसको फाइनल नहीं किया जा सका। अभी उसी के क्रम में मैं आपको Nmc ने एक ड्राफ्ट तैयार किया है और उसकी गाइडलाइन भी जारी की है। इसके अलावा पब्लिक से इसके बारे में सुझाव भी मांगे हैं। कहने का मतलब यह है कि एक फीस फिक्सेशन कमेटी तैयार की है। सभी स्टेट की Private medical College और Deemed university की फीस तय करेगी ये जो कमेटी है, और वो इसी साल से लागू होने की पूरी पूरी संभावना है। अभी Nmc ने जो ये पब्लिक नोटिस दिया है इसमें नीचे गाइडलाइन दी है, इसको आप पढ़कर अपने comments legal at N M C dot O R G dot in पर मेल कर सकते हैं। वैसे मैं इस ड्राफ्ट की गाइडलाइन के मेन मेन पॉइंट्स यहाँ बता देता हूँ। इसमें लिखा है कि कोई भी इंस्टीट्यूशन किसी भी रूप में कैपिटेशन फीस चार्ज नहीं करेंगे। इसमें आगे ये भी लिखा है कि इंस्टीट्यूशंस को नॉन प्रॉफिट बेस पर रखना है, मतलब कि Private medical College और Deemed university का हर साल ऑडिट होगा, उसी के अकॉर्डिंग कॉलेज का एक साल का एक्सपेंस निकाला जाएगा और उसी के हिसाब से फीस रेगुलेट की जाएगी। इसमें कॉलेज मेंटेनेंस के नाम पर भी बहुत ज़्यादा फीस नहीं ले सकते। फीस ओल्ड और न्यू प्राइवेट कॉलेज को देखते हुए फिक्स की जाएगी, यानी कि जो ओल्ड कॉलेज है वो पहले से इस्टेब्लिश है, इस कारण उसमें खर्चा कम होगा। न्यू मेडिकल कॉलेज में खर्चा ज़्यादा होता है और उसके जो रिकरिंग एक्सपेंस है और डेवलपमेंट जो एक्सपेंस है वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो इन सब बातों को देखते हुए फ़ीस फिक्स की जाएगी। मतलब कि ओल्ड medical college की फ़ीस न्यू medical college की फ़ीस से काफ़ी कम होगी। इसमें ट्यूशन फ़ीस के अलावा जो बाकी फ़ीस होती है, जैसे हॉस्टल फ़ीस हो गया, मेस फ़ीस हो गया, ट्रांसपोर्ट फ़ीस हो गया, लाइब्रेरी फ़ीस हो गया, स्पोर्ट्स फ़ीस हो गया, एग्ज़ाम फ़ीस हो गया, ये फ़ीस भी रेगुलेटरी अथॉरिटी द्वारा तय की जाएंगी। इसके अलावा फ़ीस फिक्सेशन करते समय स्टूडेंट टीचर के रेशियो को देखते हुए फ़ीस रेगुलेट की जाएगी, यानी कि किस कॉलेज में कितने स्टूडेंट हैं, उस पर कितने टीचर अवेलेबल हैं, इन सबको देखते हुए ये फ़ीस रेगुलेट की जाएगी। इसमें एक इम्पोर्टेंट गाइडलाइन यह भी दी गई है कि बहुत सारे Private medical College स्टूडेंट से सिक्योरिटी मनी लेते हैं, तो ये सिक्योरिटी मनी कोर्स कंप्लीट होने के बाद स्टूडेंट को वापस कर दी जाएगी और जब तक ये सिक्योरिटी अमाउंट कॉलेज के पास रहता है, उसका जो भी एफडी वगैरह का इंटरेस्ट होता है वो स्टूडेंट के फीस में डिपॉजिट किया जाएगा। लेकिन यानी कि जो स्टूडेंट के जितने भी खर्चे होते हैं इन सबसे वो घटा दिया जाएगा, यानी कि वो स्टूडेंट को समय समय पर उसके खर्चे में जोड़ा जाएगा। ये तो ये मेन मेन गाइडलाइन थी जो स्टूडेंट के फेवर में है। तो आप इन गाइडलाइनों को एक बार रीड कर लें और इसके बाद आपके कोई कमेंट्स हैं तो आप legal at Nmc dot O R G dot in पर मेल कर दें। तो दोस्तों ये जानकारी थी प्राइवेट और डीम्ड की फीस फिक्सेशन के ड्राफ्ट के बारे में। इसके बारे में बाकी अपडेट मिलेगी तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे और हम आशा कर रहे हैं कि ये इसी साल से लागू होने की संभावना है। इसमें ये इस साल से ही लागू हो जाएगा। और बाकी अपडेट के साथ में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूँ विदा। जय हिंद।